Hello friends, welcome to my channel. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 11th jpsc के notification के रिगार्डिंग क्या क्या चेंजेस आपको देखने के लिए मिलने वाला है और साथ ही साथ सीटों की संख्या के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट होगा इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि बहुत सारी बातों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सेवन टू टेंथ jpsc के बारे में। जब हम लोग का सेवन टू टेंथ jpsc prelims का एग्जामिनेशन हुआ था तो इसके जो कट ऑफ गए थे जनरल कैटेगरी के वो 260 गए थे। सबसे हाईएस्ट कट ऑफ था हम लोग का सेवन टू टेन jpsc का, जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रही हूँ, 260 कट ऑफ गया था और क्वेश्चन मान के चलिए 130 क्वेश्चन सही हुआ और 260 कट ऑफ गया। तो जनरल कैटेगरी के सबसे हाईएस्ट कट ऑफ थे फ्रेंड्स। तो इस बार इस बार 11th jpsc में आप लोग को नेगेटिव मार्किंग दिख सकता है। पिछले बार सेवन टू टेन jpsc तक नेगेटिव मार्किंग नहीं था फ्रेंड्स, लेकिन इस बार जो है प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग ऐड हो सकता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे इस बार जेएसएससी के द्वारा लगभग जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं सबके syllabus change देखने के लिए मिले हैं। जैसे झारखंड पुलिस हो गया, एक्साइज कांस्टेबल हो गया, सीजीएल का एग्ज़ाम हो गया और भी बहुत सारे एग्ज़ाम हो गए, सबके syllabus में थोड़ा बहुत अंतर देखने के लिए मिला है और सीजीएल में तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए मिला है। तो मे भी ये हो सकता है कि प्रीलिम्स या मेंस के syllabus 11th jpsc में चेंज किए जाए। मतलब इस बार बहुत सारे एग्जामिनेशन में syllabus change हुआ है, तो ये माना जा रहा है कि इस बार jpsc के भी syllabus में चेंजेस देखने के लिए, syllabus में चेंजेस देखने के लिए मिलने वाला है। तो आप लोग इस तरह से, अब ऐसा नहीं है जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको कोई भी syllabus कितना भी चेंज हो जाए कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिएगा। अब हम लोग बात करते हैं नंबर ऑफ़ सीट के बारे में। साढ़े तीन सौ फ्रेंड्स, मैं बहुत पहले आपको बताई थी, कम से कम छः महीना पहले मैं आपको इन्फॉर्म की थी कि साढ़े तीन सौ प्लस पर सीट आ रहा है। तो फ्रेंड्स आप अभी तक आप सभी लोग को पता चल गया होगा कि साढ़े तीन सौ सीट तो आ रहे हैं, लेकिन एक सौ सीट और ऐड हो सकता है। ये बहुत ज़्यादा उम्मीद जताई जा रही है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि इस बार सीट जो है अभी एक सौ सीट और ऐड हो सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा खासा मौका है फ्रेंड्स, इस बार बहुत ही अच्छे खासे सीट आ रहे हैं और उसमें बहुत अच्छे पोस्ट भी आ रहे हैं। तो आप लोग फ्रेंड्स जमकर तैयारी कीजिए। लेकिन फ्रेंड्स नेगेटिव मार्किंग ऐड अगर होगा तो इससे घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए। और पिछले बार ऐसा हुआ था सेवन टू टेन jpsc में, और उससे पहले भी ऐसा होते आ रहा है कि जब नेगेटिव मार्किंग नहीं रहता है तो लोग अंधाधुंध क्वेश्चन बनाते हैं, मतलब एकदम जय माता दी बोलकर टिक लगाना स्टार्ट। तो किसी का जो ओ एम आर शीट होता है वो खाली रहता ही नहीं, सब एक मतलब कि भर भर के एकदम पूरा रंगीन रंगीन करके सब कुछ छोड़ देता है। जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनको, उनके लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन जो नहीं पढ़ते हैं वो भी सारे क्वेश्चन को टिक लगा कर आ जाते हैं। तो ऐसे में इस बार अगर नेगेटिव मार्किंग हुआ तो लोग बहुत सोच समझ के, स्टूडेंट जितने भी हैं बहुत सोच समझ के टिक लगाएंगे, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करने की कोशिश करेंगे और ऐसे में फिर बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन होगा फ्रेंड्स। तो ये आपके लिए एक अच्छा पहल होगा अगर अगर ऐसा किया जाएगा। तो हम लोग थोड़ा नोटिफिकेशन का वेट करते हैं फ्रेंड्स, बहुत जल्द नोटिफिकेशन भी आ रहा है। आप सभी लोग 11th jpsc की तैयारी एकदम धुआंधार तरीके से कीजिए फ्रेंड्स, एक से एक टेस्ट सीरीज लगाइए, पूरा झारखंड जीके को पूरा एकदम ख़त्म कर जाइए, पूरा चार्ट जाइए, जैसे हम लोग बोलते हैं ना चार्ट जाइए, पूरा एकदम झारखंड जीके बिल्कुल वैसे ही आप लोग ख़त्म कर दीजिए, तभी जाकर आपका अच्छा परफॉर्मेंस हो पाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video.